जय काल भैरव दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारी Rahasyamay jankari चैनल पर। आज हम दोस्तों इस video में बात करेंगे कि अगर हम किसी भी प्रकार की किसी भी शक्ति को सिद्ध करने की कोई साधना करते हैं तो उस शक्ति के पास से किस तरह से वचन लिए जाते हैं और उस शक्ति का जो खाता है वो किस तरह से दिया जाता है। आज हम दोस्तों इस video में इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। देखिए दोस्तों, आप किसी भी प्रकार की साधना करते हैं किसी भी शक्ति को सिद्ध करने के लिए, तो साधना का जो अंतिम दिन होता है उस दिन वो जो शक्ति है वो शक्ति आपके सामने उपस्थित होती है, साक्षात आपको वो दर्शन देती है। वो शक्ति आपके पास आकर कहती है कि तू क्यों आया मेरे मशान में। देखिए दोस्तों, आप मशान में अगर साधना करते हैं किसी शक्ति को सिद्ध करने के लिए तो वो आपसे यही कहेगी कि तू मेरे मशान में किस लिए आया है। अगर आप किसी और जगह पर यह साधना करते हैं, जैसे कि जंगल के अंदर, पहाड़ के ऊपर, नदी या तालाब के किनारे या फिर किसी सुनसान जगह पर, तो वहां पर जो शक्ति आएगी वो आपसे यह कहेगी कि तुमने मुझे क्यों बुलाया है। अगर कोई मशान की शक्ति है, आपने किसी मशान में जाकर कोई मशान की शक्ति की साधना की है, तो वो शक्ति आपसे यही कहेगी कि तू मेरे मशान में किस लिए आया है। देखिए दोस्तों, आपने कोई मशान की शक्ति की साधना की, साधना का अंतिम दिन है, शक्ति आपके सामने उपस्थित हुई और आपसे यह कहा कि भाई तू मेरे मशान में किस लिए आया है, तो आपको केवल उतना ही कहना है कि मैं आपको लेने के लिए आया हूँ। इतना कहकर आपने जो साधना में शक्ति के लिए जो भोग रखा है वो भोग आपको शक्ति को अर्पित करना है, शक्ति को वो भोग दे देना है। उससे वो शक्ति आप पर प्रसन्न होगी और आपसे कहेगी कि तुम्हें क्या चाहिए। तब दोस्तों आपको उस शक्ति के पास से वचन लेना है। वचन किस तरह से लेना है उसके बारे में अब मैं आपको बताता हूँ। देखिए दोस्तों, वचन लेने से पहले आपको यह देखना है कि ये जो शक्ति है वो आगे जाकर मुझे या फिर मेरे परिवारजनों में से किसी को भी हानि या फिर नुकसान तो नहीं पहुंचाएगी ना। अगर आपको यह लगता है कि भाई यह शक्ति आगे जाकर मुझे या फिर मेरे परिवारजनों को नुकसान पहुंचा सकती है, तो दोस्तों आपको उसके पास से भी अलग वचन लेना है। देखिए दोस्तों, शक्ति दो प्रकार की आती है, एक तो उग्र और एक सौम्य। दोनों के पास से अलग अलग प्रकार के वचन लिए जाते हैं। अब हम दोस्तों उग्र शक्ति की बात करेंगे। आपको यह लगता है कि यह शक्ति आगे जाकर मुझे या फिर मेरे परिवारजनों में से किसी को भी हानि या फिर नुकसान पहुंचा सकती है, तो आपको उसके पास से किस तरह से वचन लेना है। सबसे पहले तो दोस्तों आपको ज्वार के जो दाने हैं वो अपने हाथ में लेकर आपको शक्ति के पास से वचन लेना है। पहला वचन दोस्तों आपको यह लेना है कि तुम मुझे वचन दो कि ना तुम कभी मुझे या फिर मेरे परिवारजनों में से किसी को भी दुख दोगी या फिर हानि पहुंचाओगी। ऐसा पहला वचन आपको शक्ति के पास से लेना है। आपको यह लगे कि यह जो शक्ति है वो आगे जाकर मुझे या फिर मेरे परिवारजनों में से किसी को भी हानि पहुंचा सकती है, दुख दे सकती है, तो आपको पहला वचन यह लेना है शक्ति के पास से कि तुम कभी भी मुझे या फिर मेरे परिवारजनों में से किसी को भी दुख नहीं दोगी और हानि नहीं पहुंचाओगी। पहला वचन तो दोस्तों आपको शक्ति के पास से यही लेना है। उसके बाद दोस्तों शक्ति के पास से इस तरह के वचन लिए जाते हैं कि मैं तुम्हें जब भी बुलाऊंगा तुम्हें आना होगा, मैं तुम्हें जहाँ भेजूँ वहाँ पर तुम्हें जाना होगा और मेरा कार्य करना होगा, और मैं तुम्हें जो भी पूछूँ उसका तुम्हें सत्य सत्य जवाब मुझे देना होगा। इस तरह से शक्ति के पास से मित्रों वचन लिए जाते हैं। और जब भी दोस्तों आपको उस शक्ति से कोई कार्य कराना है तो उस शक्ति का जो मंत्र है उस मंत्र का आपको जाप करना है, उस मंत्र को आपको पढ़ना है। उससे वो शक्ति आपके सामने उपस्थित होगी और आप जो भी कार्य उस शक्ति को देंगे वो कार्य आपका वो शक्ति सिद्ध कर देगी, वो कार्य आपका वो शक्ति कर देगी। अब देखिए दोस्तों, आपने जो साधना से शक्ति सिद्ध की है उस शक्ति का आपको खाता देना पड़ेगा। अब खाता क्यों दिया जाता है, चलिए उसके बारे में बात करते हैं। देखिए दोस्तों, शक्ति ने जो आपके काम किए हैं और आगे भी आपके काम करे, इसके लिए आपको शक्ति को खाता देना पड़ेगा। अब शक्ति खाता क्यों लेती है, चलिए मैं आपको एक उदाहरण से समझाता हूँ कि आप एक ऑफिस में नौकरी कर रहे हैं, काम कर रहे हैं। अब आप उस ऑफिस में क्यों नौकरी कर रहे हैं, क्यों काम कर रहे हैं, तो इसका सीधा जवाब है पैसों के लिए, क्योंकि पैसे मिलेंगे तो उन पैसों से आप अपने मनपसंद की कोई भी चीज़ खरीद सकते हैं। बस इसी तरह शक्ति का भी है। शक्ति खाता इसीलिए लेती है क्योंकि उसके खाते में उसकी मनपसंद जो चीज़ है वो उसको मिलती है और उसकी मनपसंद चीज़ मिलती है की वजह से वो आपके कार्य करती है। अब देखिए दोस्तों, ये जो खाता है वो काली चौदस की रात्रि को रात्रि के 12 बजे मशान में जाकर दिया जाता है। उस खाते में जो भी शक्ति का जो भोग है वो आपको अपने साथ ले जाना होता है। उसमें मिठाई भी हो सकती है, फल फूल भी हो सकते हैं, शराब भी हो सकती है या पशु बलि भी हो सकती है, या फिर आपने जिस शक्ति की साधना की है उस शक्ति को अंतिम दिन पर जो भोग दिया था वो भोग भी हो सकता है। अब दोस्तों आपको काले चौदस की रात्रि को रात्रि के 12 बजे मशान में जाना होता है। वहां पर एक गोल सर्कल आपको खींचकर उसके भीतर आपको जो भोग है जो खाते में आपको देना है वो आपको रखना है। उसके बाजू में आपको एक दिया जलाना है और सुगंधित अगरबत्ती है वो अगरबत्ती आपको चलानी है। फिर उसी सर्कल के सामने आपको रक्षा मंत्र पढ़कर एक घेरा खींचना है और उस घेरे के बीच में आपको बैठकर आपने जो शक्ति को सिद्ध किया है उस शक्ति का आपको आह्वान करना है। जिस शक्ति का आप खाता देने के लिए आए हैं उस शक्ति का आपको मंत्र पढ़ना है, जिससे वो शक्ति आपके सामने उपस्थित होगी और खाते में जो आपने भोग रखा है वो भोग आपको उस शक्ति को देना है। इससे दोस्तों वो शक्ति जो है भोग लेकर अदृश्य हो जाएगी। बस इसी तरह से शक्ति का जो खाता है वो दिया जाता है। तो बस दोस्तों video के अंदर आज इतना ही। अगर आपको ये video पसंद आया और आप ऐसे और भी हिंदी भाषा में video देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जय काल भैरव दोस्तों, जय भोलेनाथ, हर हर महादेव हर।